28 June 2021 के लिए मेरी Stock Watch List में 3 Stocks हैं Axis Bank, Tata Steel और Dabber आई एक बार चार्ट पे इनके Important Levels को देख लेते हैं और बताता हूँ कि क्या होगी मेरी खुद की Personal Planning इन सारे ही Stocks में Intraday Trades के लिए तो आई शुरुआत करते हैं Axis Bank से और इसका अगर आप देख पा रहे हूँ Daily Time Frame का चार्ट मैंने आपके सामने लगा रखा है और Already दो Important Levels मार्क करके रखे हुए हैं पिछले दिन का जो एक Volume आता हुआ देखने को मिला एक काफी अच्छा Movement आता हुआ देखने मिला 3% उपर जाकर ये Stock बंद हुआ और कहीं न कहीं एक Bullish Momentum बनता हो मझे देखने मिल रहा है Next Trading Session में भी तो Intraday में एक छोटा सा Trade प्लान करूँगा कभी भी ये Stock जो है 766 के उपर निकलता है तो एक 10 रुपए का Quick Trade प्लान करूँगा Stop Losses 5-7 रुपए के रखेंगे और जैसे जैसे ये हम लोगों की फेवर में बढ़ता है Stop Losses को ट्रेल करेंगे ताकि हमारे जो भी रिस्क है वो थोड़ा सा कम होते चले तो इस तरीके से कुछ प्लान रहेगा 10 रुपए का Target रहेगा Axis Bank में Intraday के लिए अगला जो हमारा Stock है वो देख लेते हैं Tata Steel Nifty Metal का काफी अच्छा एक Stock है और मैं अक्सर करके इसमें ट्रेड करता रहता हूँ एक वार फिर से ये एक Move दिखा सकता है आने वाले Trading Sessions में पिछले कुछ Trading Sessions में अल्रेडी ये उपर Move कर चुका है और पिछले Trading Session का जो एक Volume था अगर आप देख पा रहा हूँ Currently 18.023 Million का Volume है Intra Day में और 4.68% बढ़ कर ये Close हुआ था अगर कल के Trading Session में ये 1170 को Cross करता हुआ देखने मिले हैं तो मैं इसमें Quick Trade Plan करूँगा 14-15 रूपी के लिए Stop Losses Similarly 5-7 रूपी के होंगे तो काफी अच्छा एक Move इसमें Expected है मैं इसमें जरूर अपनी नजर बना के रखूँगा अगला जो हमारा Stock है वो है Dower FMCG सेक्टर से एक Stock इसमें दो Levels मैंने Mark कर रखे हैं जो की Support की तरह काम करेंगे अगर पहला Support Break होता है जो की 560 के आसपास है और अगर ये Break होता है तो एक Quick Movement इसमें पॉसिवल है 12-13 रुपए के लिए Next Target हो सकता है 549 रुपए का और Similarly 5-7 रुपए का इसमें भी Stop Loss लेकर चलूँगा इंटरेड में तो दोस्तों उमीद करता हूँ आपको ये Stocks पसंद आ रहे हैं पसंद आ रही है और उससे कुछ सीखने मिल रहा है अगर कुछ सीखने मिल रहा है तो मुझे बताएं बताने के लिए इस वीडियो को लाइक करें चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए Trade Safe Trade Logically